Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ आधा कप चावल के आटे और आधा कप सूजी से बनने वाले Instantsnacks की रेसिपी। आप इस रेसिपी को छोटे मोटे भूख या फिर आपके घर में कभी भी अचानक से मेहमान आ जाएं तो आप तुरंत में इसे बना सकते हैं। मार्केट से आपको समोसे कचौरी मंगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए इस रेसिपी को बनाते हैं। snacks बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल। बाउल में मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप चावल का आटा। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है फ्रेंड। साथ में मैंने ऐड किया है आधा कप ही सूजी, जो कि बारीक वाली सूजी मैंने ऐड की है। अगर आपके घर में मोटी वाली सूजी है तो आप उसे मिक्सर में ग्राइंड कर लें। तो यहाँ पे देखिए ये बारीक वाली कुछ ऐसी होती है। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप गेहूँ का आटा। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक चौथाई कप दही। दही नॉर्मल भी आप ले सकते हैं या फिर आपके घर में खट्टी दही है तो आप वो भी ले सकते हैं। और अभी मैंने इसमें ऐड कर दिया आधा कप पानी और इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, इसे एकदम से गीला नहीं करना है फ्रेंड। इसकी कंसिस्टेंसी हमें थिक ही रखनी है। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी फिर से ऐड किया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से बस मिक्स कर लिया और इसे ढक के पाँच मिनट तक हम छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। और यहाँ पे देखें पाँच मिनट के बाद मैंने इसे ओपन किया है और आप देख सकते हैं ये फूल चुकी है। तो बस इसे हमें ऐसे ही गाढ़ा रखना है। अभी हम कुछ सब्जियां लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप लिया है ये पत्ता गोभी। तो आप चाहें तो हरी वाली जो पत्ता गोभी हमारे घर में होती है वो डाल सकते हैं। मेरे घर में आज नहीं थी तो ये वाली थी तो मैंने ये डाला है। आधा कप प्याज ऐड किया है या फिर एक छोटे साइज का प्याज ऐड करें बारीक टुकड़ों में कटा हुआ। दो हरी मिर्च ऐड की है बारीक टुकड़ों में कटी हुई। साथ में आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। एक चौथाई चम्मच ही मैंने जीरा पाउडर ऐड किया है। साथ में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है। आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। साथ में आधी छोटी चम्मच अजवाइन लिया है जिसे हाथों पे मसल के हम डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर ज़्यादा आए। और इस तरह से डालने के बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है आधी छोटी चम्मच चाट मसाला। साथ में आधी छोटी चम्मच मैंने ऐड किया है चिली फ्लेक्स। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड। आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने काला नमक ऐड किया है। साथ में आधी छोटी चम्मच सादा नमक ऐड किया है। नमक अपने स्वाद के हिसाब से ऐड करें। एक मुट्ठी भर के बारीक टुकड़ों में कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है और इन सब चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैं इसे मिक्स कर रही हूँ और आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक है। तो बस इसी तरह का आपको इसका बैटर बनाना है। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा आपको सबसे लास्ट में ऐड करना है जब इसे हमें तलना रहेगा। तो यहाँ पे इन सब चीज़ों को डालने के बाद एक बार आपको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे मैं इसे छोटे-छोटे बॉल के शेप में बना रही हूँ। आप कोई भी शेप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तलने के लिए ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए और बस इस तरह से गोल गोल मैं वड़े के शेप में बना रही हूँ।
आप चाहें तो इसे एक चम्मच तेल में पैन में डाल के छोटी छोटी सी टिक्की भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक एक करके मैं छोटे छोटे वड़े डाल दी हूँ, जितना एक बार में आ सकता है। इसे डालने के बाद आपको इसी तरह थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है और आप देखेंगे कि ये ऊपर आ जाएगी। ये बहुत हल्की हो जाती है फ्रेंड, बहुत ही अंदर से फ्लफी बनती है। और बस ये ऊपर आ चुकी थी तो मैंने इसे पलट दिया है। गैस की फ्लेम को आपको मीडियम ही रखना है और इसी तरह से हमें इसे दो से तीन बार घुमाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। तीन से चार मिनट में ही आपका ये स्नैक्स अच्छे से तल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और ये हमारा नाश्ता पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो अभी मैंने इसे एक झाड़े में निकाल लिया है ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल हो वो निकल जाए। और आप इसके कलर को देख के समझ सकते हैं कि ये कितना टेस्टी, ऊपर से कितना कुरकुरा बना है। साथ में ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं दिख रहा है। तो बस इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और बाकी के स्नैक्स को भी मैं इसी तरह से तल लूँगी। तो है ना इसे बनाना बहुत ही आसान। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.